दोस्तों अगर आपके भी SBI बैंक में आधार कार्ड लिंक नहीं है और आप घर बैठे बैठे SBI बैंक में आधार कार्ड लिंक करना चाहते हो तो दोस्तों आप बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। दोस्तों SBI बैंक में आधार कार्ड लिंक करने के लिए आपको SBI internet banking login करने की ज़रूरत नहीं है, आपको SBI ब्रांच विजिट करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों SBI बैंक में आधार कार्ड लिंक करने की जो प्रोसेस है ये बिल्कुल नया प्रोसेस ऑनलाइन लाइव हो चुका है और इस प्रोसेस के माध्यम से आप लोग घर बैठे बैठे SBI बैंक में आधार कार्ड लिंक कर सकते हो। दोस्तों आप लोगों को ज़रूर पता होगा कि आज की डेट में अगर बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक नहीं होता है तो आप सरकारी किसी भी स्कीम का लाभ आपको नहीं मिलेगा। इसके लिए तो आपको सबसे पहले बैंक अकाउंट में आधार कार्ड जो है लिंक करना ज़रूरी हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को वही प्रोसेस दिखाने वाला हूँ, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप करके कि आप लोग किस तरीके से एक मोबाइल फ़ोन के ज़रिए SBI बैंक में आधार कार्ड लिंक कर सकते हो। इसके लिए तो सबसे पहले आपको किसी एक ब्राउज़र को ओपन करना है। सर्च बार में आपको टाइप करना है npci, इसके बाद आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद ये जो पहला लिंक है npci, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा। काफ़ी लोग मुझे ये सवाल करेंगे कि भाई ये जो तरीका है ये मुझे तो पहले से पता है, भाई आपको तो SBI बैंक में आधार लिंक करना है ना, तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए, आप जरूर घर बैठे बैठे SBI बैंक में आधार कार्ड लिंक कर सकते हो। बाकी जो प्रोसेस है ये मेरा काम है और आप वीडियो देखते रहना है। इसके बाद आपको क्या करना है कि थोड़ा सा आपको नीचे स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद एक ऑप्शन देखिए कंज्यूमर और आगे देखिए एक प्लस आइकन है, प्लस आइकन पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग प्लस आइकन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद ये जो भारत आधार सीडिंग इस ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा। सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग और आगे एक छोटा सा एरो आइकन है, एरो आइकन पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग एरो आइकन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है कि ये जो थर्ड ऑप्शन है गेट आधार मैप स्टेटस, इस ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक करना है। इसके बाद आपकी जो आधार कार्ड है, आधार कार्ड इस बॉक्स पर फिल करना है। ये जो कैप्चा कोड है इस बॉक्स पर फिल करना है। इसके बाद आपको चेक स्टेटस बटन पर क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो आधार नंबर और कैप्चा कोड दोनों मैंने फिल किया है। इसके बाद नीचे ये जो चेक्स बटन है स्टेटस, इस बटन पर आपको क्लिक करना है। इतना करते ही दोस्तों आधार कार्ड में जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, आप लोग देख सकते हो। तो नीचे देखिए एंटर ओटीपी, इस सेक्शन पर ओटीपी जो है फिल करना है।
ओटीपी फिल करने के बाद आप लोग नीचे देखिए सबमिट बटन है, सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग सबमिट बटन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने स्टेटस खुलकर आएगा कि आपकी जो बैंक अकाउंट है, बैंक अकाउंट की स्टेटस क्या है। सबसे पहले तो आप देख सकते हो कि आधार नंबर की लास्ट फोर डिजिट आप देख सकते हो और जो मैपिंग स्टेटस है देखिए इनेबल फॉर डीबीटी, यानी कि ये ऑन है, यानी कि बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक है। और इसके बाद दोस्तों देखिए मैंडेट फ्लैग जो है कस्टमर कंसेंट स्टेटस, ये भी येस आपको बता रहा है। इस तरीके से आप लोग सबसे पहले तो एक बार चेक कर लेना है कि आपकी बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक है या नहीं। अगर लिंक है तो येस बताएगा, अगर नो है तो ये मान लीजिए आपके बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक नहीं है। इसके बाद आपको क्या करना है कि फिर से आपको ये जो एरो आइकन है, एरो आइकन पर एक बार क्लिक करना है। इतना करते ही दोस्तों आप लोगों के सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा। इसके बाद फर्स्ट जो लिंक है रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग, इस बटन पर आपको क्लिक करना है। इतना करते ही दोस्तों आप लोगों को मैं प्रोसेस नहीं बताऊंगा, सबसे पहले तो ये चीज़ बताने वाला हूँ कि सिलेक्ट your bank और नीचे देखिए सिलेक्ट बैंक, तो इस बटन पर क्लिक करना है। इतना करते ही दोस्तों आपको क्या करना है कि देखिए इसमें बैंक का नाम जो है लिखना है। जैसा कि मैं टाइप कर लेता हूँ बैंक और इसके बाद आप लोगों के सामने मैं लाइव दिखाने वाला हूँ कि इसमें देखिए कुछ लिस्ट दिया गया है, लेकिन दोस्तों इसमें SBI के जो ऑप्शन है ये ऑप्शन ही नहीं है। और बाकी जो आदर्श बैंक है, आदर्श बैंक की लिस्ट आप देख सकते हो। जैसा कि आप पंजाब नेशनल बैंक में आधार कार्ड लिंक कर सकते हो और बाकी ऐसे काफ़ी बैंक है। तो आप लोगों को मेन मुद्दा है क्या है कि SBI बैंक में आधार कार्ड लिंक करना है। इसके लिए तो आपको एक नया ब्राउज़र को ओपन करना है और इसके बाद सर्च बार में आपको टाइप करना है IPPB। इसके बाद आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद ये जो फर्स्ट लिंक है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने एक पॉपअप मैसेज ओपन होगा। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि ये जो लेफ्ट साइड देखिए थ्री लाइन है, थ्री लाइन ऑप्शंस पर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे आप लोग एक बार क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने एक ऑप्शन शो होगा सर्विस रिक्वेस्ट, तो इस बटन पर आपको क्लिक करना है। इतना करते हैं दोस्तों आप लोगों को क्या करना है कि देखिए नॉन IPPB customer, इस बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने कुछ लिस्ट देखने को मिल जाएगा कि आप लोग घर बैठे बैठे क्या क्या काम कर सकते हो। जैसा कि दोस्तों सबसे पहले तो आप देख सकते हो कि कैश विड्रॉयल और इसके बाद देखिए आधार सीडिंग, तो आधार सीडिंग जो बटन है आधार सीडिंग स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको सैल्यूटेशन जो है चूज़ कर लेना है। जो जो प्रोसेस आप लोग को मैं बता रहा हूं आप सेम प्रोसेस करते रहिएगा, तभी तो आप लोग घर बैठे बैठे SBI बैंक में आधार कार्ड लिंक कर सकते हो। सैल्यूटेशन पर जैसे आप लोग क्लिक करोगे मिस्टर मिसेस जो भी है चूज़ कर लेना है। जैसा कि दोस्तों मैं मिस्टर चूज़ किया है। इसके बाद इस बॉक्स में फर्स्ट नेम फिल करना है, इस बॉक्स पर लास्ट नेम फिल करना है, मोबाइल नंबर फिल करना है।
एड्रेस आपको देखिए एड्रेस फर्स्ट लाइन इस बॉक्स पर फिल करना है, एड्रेस सेकंड लाइन इस बॉक्स पर फिल करना है, यानी कि पूरी कंप्लीट जो डिटेल एड्रेस है दोनों लाइन में आपको कंप्लीट फिल करना है। एरिया के जो पिन कोड है इस बॉक्स पर फिल कर देना है। जैसे आप लोग एरिया के पिन कोड फिल करोगे, इसके बाद देखिए ये जो नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस और देखिए सिलेक्ट एन ऑप्शन, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों तभी आपको क्लिक करना है, पहले आपको पिन कोड फिल करना है। तो आइए दोस्तों मैं ये चीज़ फिल कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने पिन कोड जो है फिल कर दिया है। फिल करने के बाद आपको क्या करना है कि सिलेक्ट एन ऑप्शंस जो है इस ऑप्शंस पर आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस पिन कोड के अंदर जितना पोस्ट ऑफिस है सारे नाम यहाँ आप देख सकते हो। इनमें से आप जिस पोस्ट ऑफिस की अंडर आते हो आपको वही पोस्ट ऑफिस सिलेक्ट करना है। इसके बाद बाकी जो डिटेल्स है ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो। नीचे एक ऑप्शन देखिए एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट, तो इस बॉक्स पर आपको हिंदी या इंग्लिश में रिक्वेस्ट जो है टाइप करना है। जैसा कि मैं बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक करना चाहता हूँ, ये हिंदी या इंग्लिश में आप टाइप कर सकते हो। इसके बाद ये I agree जो टर्म्स एंड कंडीशन के लिए जो बॉक्स है इस बॉक्स पर आपको टिक मार्क करना है। टिक मार्क करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि थोड़ा सा नीचे आपको स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद दोस्तों ये जो कैप्चा कोड है इस बॉक्स पर फिल करना है। इसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप लोग सबमिट बटन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जो आप मोबाइल नंबर प्रोवाइड करेंगे इसमें उस नंबर के थ्रू आपको पोस्ट ऑफिस के माध्यम से कांटेक्ट किया जाएगा और उसके बाद आपको पूछा जाएगा कि क्या भाई आप घर मतलब कब आप घर पर रहेंगे। उसके बाद आपकी तरफ से एक डेट देना है कि उस डेट पर मुझे घर पर मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों जो डाक वाला होता है, जो पोस्टमैन होता है, आपके घर पर आएंगे और उसके बाद दोस्तों आप घर बैठे-बैठे आधार सीडिंग जो है ये कंप्लीट कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों डाक वाला यानी कि पोस्टमैन के पास ये जो मतलब ऑप्शन होता है, ये ऑप्शन ये आईडी होता है, लिंक करने की जो अथॉरिटी है ये अथॉरिटी मिलता है। और उसके बाद दोस्तों आप उसके थ्रू घर बैठे-बैठे SBI बैंक में आधार कार्ड जो है लिंक कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो आज के लिए इतना ही है।